Welcome to AD Jharkhand classes. आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में। तो आज हम bankewra bhag part 3 पढ़ाने वाले हैं, जिसमें सभी कहानियाँ खत्म होने वाली है। फर्स्ट है दीदी कर नाम चिट्ठी। नाव मतलब नाव चलने वाला नहीं, नाव मतलब नाम आता है, ठीक ना। ये कहानी पात्र है इसमें छोटकी बहन। कविता जो लेखक है कहानी का वो हैं सविता केसरी, ठीक है। जैसे सविता भाभी एक है, वैसे ही सविता दीदी है यहाँ, ठीक है। देखिए चिट्ठी, चिट्ठी छोटी बहन द्वारा बड़ी बहन को लिखा गया। चिट्ठी किसके द्वारा, क्वेश्चन आएगा, चिट्ठी किसके द्वारा। और हाँ, ये one liner question answer है, इसको पढ़ने से पहले एक बार आप कहानी को जरूर पढ़ लेंगे। चिट्ठी छोटी बहन द्वारा बड़ी बहन को लिखा गया है। छोटी बहन जो है लिखी परम पूज्य दीदी सादर जोहार। छोटकी बहन यहाँ बेस तरी ही, मतलब कि बहुत अच्छे से हैं। यह बात चिट्ठी में दीदी के पास लिखने में अच्छा नहीं लगा। किसको? छोटकी बहन को। क्यों? Because वो बेस में नहीं थी तब पर भी वो लिखी। दीदी का चिट्ठी पढ़कर एक बारगी कुमलाए गया मन। मन क्या हो, कुमलाए मतलब कि कुढ़े लगल। छोटकी को दीदी के चिट्ठी से पता चला कि भाटू यानी जीजा जी का रिटायर होए जाए। मतलब छोटकी को क्या पता चला, जीजा जी यहाँ से रिटायर्ड हो गए हैं, यानी कि दीदी द्वारा यहाँ चिट्ठी लिखा गया है। दीदी द्वारा छोटकी को चिट्ठी लिखा गया है। यहाँ ना दीदी द्वारा होगा, दीदी, दीदी ही छोटकी बहन को लिखी है, ठीक ना। अब जो छोटकी बहन लगलक नौकरी से नहीं बल्कि अपन जिंदगी से रिटायर हो गए हैं। छोटकी बहन को चिट्ठी पढ़कर ऐसा लगा कि अपन जिंदगी से नहीं, मतलब नौकरी से नहीं, अपन जिंदगी से रिटायर हो गए हैं। कहने का मतलब रिटायर कर संगे हंसी खुशी उत्साह उमंग जीजा जी से सब जुदा हो गई, ठीक ना, ऐसा उनको लग रहा है। दीदी का शादी बेस उम्र आदमी से होलक, मतलब दीदी का शादी जो जीजा जी थे, भाटू थे छोटकी बहन के, उसका बहुत ज़्यादा उम्र था। ओकर पहले से कई गो छुआ पुता रहे, मतलब उसकी पत्नी एगो मर गई थी पहले से। जीजा जी के छुआ लोग मानसिक मतलब कि रोग था। दीदी चिट्ठी से पता चला कि छोटकी को छुआ मन जीजा जी के पहले वाला बच्चा मायना बुझल है। अब फिर दीदी चिट्ठी लिखती है तो दीदी के चिट्ठी से पता चला छोटकी को कि जो पहले जीजा जी के जो पहले वाला बच्चा है ना, उसको माई नहीं मानती है। अब देखा कि बड़की माई कर बेटी कर बियाह तो हो ही चाहे, ठीक ना। लड़का बेस और बेगर तिलक लेहे बिहा करे ले तैयार, बड़ा खुशी कर बात है। मतलब जो बड़की माई है, ये क्वेश्चन पूछेगा भाई, आपको यहाँ कहानी पढ़िएगा तो बड़की माई कौन है ना, खुद पता चल जाएगा। बड़की माई की एक बेटी थी, वो बिना तिलक ले ले होकर शादी हो गया। लड़का बेस बहुत सुंदर था। छोटका छोटका जो है और छोटका छोटका काका काकी का हालत बहुत खराब था। हालत केकर खराब था? छोटका कर। काका कर तीस से पैंतीस बरिस में दुइयो आँख में मोतियाबिंद। अरे केकर आँख में मोतियाबिंद हुआ था? तो दुइयो आँख में मोतियाबिंद हो गया था। काका का एगो चांद नियर बेटा था। काका कर कई गो चांद नियर बेटा था? एगो चांद नियर। छोटका काका गोड़ हाथ के छुई छुई के ओकर सुंदर परखने की चेष्टा करता था। काका तो दोनों आँख मोतियाबिंद था छोटका काका को, ठीक ना, तो अपना बेटा को कैसे देखता था? छुई छुई कर हाथ गोड़। छोटकी बोली कि खेती बाड़ी सब खत्म हो गया है, काकी दो साल में सूख के कांटा हो गई है। काका के स्वभाव बहुत कड़वा हो जाए। मतलब जो छोटका काका का है स्वभाव कैसा था? एकदम कड़वा था, ठीक है ना, किसी से अच्छा से नहीं बोलते थे। अब देखिए, गांव में नेत्र चिकित्सा शिविर लगा था। नेत्र चिकित्सा शिविर कहाँ लगा था? तो ये गांव में लगा था, ठीक है, गांव में लगा था, ठीक है। शिविर जो है, शिविर बोल काका का आँख एगो नस सूख गया है। जो शिविर क्या बोला, शिविर के चिकित्सक लोग बोले, बोल नहीं है बोला कि काका का एगो आँख का नस सूख गया है, ठीक है ना, ऑपरेशन करे के होई और सीतापुर लेके के होई, ऑपरेशन करना पड़ेगा और सीतापुर लेगना पड़ेगा, ठीक ना, वो चिकित्सा वाले बोले, ठीक है। काकी कही उनकर ठीन तो एगो सोना का अंगूठी है, अंगूठी के चलते घर में गुहार हल्ला झगड़ा हुआ है। अरे किसके चलते झगड़ा हुआ? तो अंगूठी के चलते। अब वो केकर है? बड़की माई बोली कि ये अंगूठी छोटका के नहीं, ये हमर बड़का दामाद के अंगूठी है। अरे कौन बोली? यानी कि बड़की बोली कि हमर बड़का दामाद के अंगूठी है। बड़की माई और छोटकी काकी में झगड़ा होता है ये के चलते, अंगूठी के चलते। यानी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बड़की माई और छोटकी माई में किस लिए झगड़ा होता था, ठीक ना, तो एक अंगूठी के चलते, ठीक है। अब यहाँ जो जगत है माई बाप से झगड़ा कर के पता नहीं कहाँ चल गए, ठीक ना। रोजी रोटी के लिए बाबूजी और भैया घरे नहीं रहे। अंत में दाहिने साइड लिखी तोर बहिन, ठीक है। तो ये कहानी यही ख़त्म होता है। आप अब ये कहानी का नेक्स्ट चैप्टर है इंजोत। ये नाटक है। ये क्या है? नाटक है। सबसे पहला बात कि इंजोत क्या है? तो नाटक है। नया शादी हुआ था, दूल्हा का नाम था सूरज और पत्नी का नाम था रोशनी। और एक सूरज के माई का नाम क्या था? सूरजी, सूरजी, ठीक है। और अगर रोशनी को बोले तो ये सास थी। कौन थी? सास थी। कौन? यही सूरजी। अब एक कोठरी में कोहबर रूप में चौकी, बिछना, चदर, नवा चदर और दू ठो तकिया, फूल लरी से सजाल, मतलब सुहाग रात था।
सुहाग रात था। अरे भाई सुहागे रात में नहीं ऐसा होता है, शादी हुआ सुहाग रात हुआ, हो नहीं गया। सुहाग रात में देखिए क्या क्या कांड होता है। सूरज के पत्नी रोशनी थी, सूरज के माई सूरजी थी और सूरज की बहू रोशनी थी, सूरजी की बहू रोशनी। और सूरजी कौन थी? सूरज के माई थी। इंजोत नाटक में कै गो दृश्य है? चार गो दृश्य है, ठीक ना, चार गो दृश्य है, ठीक है। सुहाग रात के दिन रोशनी वचन मांगती है सूरज से। क्या रोशनी मांग मांगती है कि पति पत्नी समान होना। सूरज बोला पति पत्नी समान होता है। हाँ, सूरज रोशनी से मतलब ऐसा ही बोली कि मतलब कि हम पहले ना सुहाग रात के पहले हम टेस्ट करवाना चाहते हैं कि किसी को कोई बीमारी तो नहीं है ना, ठीक है। तो भाई सूरज उस टाइम गुस्सा हो गया कि सुहाग रात नहीं मना पाए आज। तो ऐसा बात है कि वो कहाँ चली गई। तो अगले दिन जाके सूरज और रोशनी कहाँ डॉक्टर से मिलने चली गई। सूरज रोशनी खून जांच करवाई, रोशनी का रिपोर्ट तो अच्छा था मगर सूरज के रिपोर्ट में एड्स था, A double D S AIDS. लेकिन ऐसे नहीं होता है, A I D S acquired immuno deficiency syndrome इसका फुल फॉर्म होता है। अब बोला कि डॉक्टर बोला पहले स्टेज है ये ठीक हो जाएगा, छः महीना दवा। अरे यार केकर रिपोर्ट में एड्स हुआ था? तो सूरज के रिपोर्ट में। डॉक्टर पहले स्टेज में क्या बोला कि पहले स्टेज है ठीक हो जाएगा, छः महीना के दवा चलाने के लिए बोला डॉक्टर। और यानी सूरज का दवा कितना महीना चला? छः महीना। ये सब क्वेश्चन पूछ सकता है रे भाई, एड्स का बीमारी कैसे हुआ? तो डॉक्टर बोला कि हमारे घर एगो छौड़ी काम करने आती थी, वो सुंदर और एकदम जवान थी, एकदम संगे ओकर हम गड़बड़ाई गेली और शारीरिक संबंध बनाई देली। <laughs> लड़की के एड्स है, डॉक्टर बोला। डॉक्टर क्या बोला कि जो लड़की काम करती है उसका भी दूसरा दृश्य में वो लड़की के एड्स है। सूरज बोला पत्नी से, इतना बुद्धि राउरे कहाँ से सीख ली? पत्नी से सूरज बोलता है इतना बुद्धि। स्वास्थ्य पढ़े के बेरा दीदी बताई थी कि शारीरिक संबंध बनाने से पहले खून जांच करवाने अच्छा रहेगा। तीसरा दृश्य में क्या है? तीसरा दृश्य में सूरजी, सूरजी है यानी कि सूरज की माँ, वो छः महीना हो गया कोई रंग ना दिसले। मतलब तीसरा दृश्य में सूरजी सू, रोशनी से बोलती है कि कोई लक्षण अभी छः महीना शादी के हुए कोई लक्षण नहीं दिखा है, ठीक ना। तो छः महीना बाद डॉक्टर के पास ये सब दवा चल के जाए, खून जांच करवाया और सूरज और रोशनी एकदम दोनों का रिपोर्ट सही हो, हो गया। सूरज सूरजी के पता यानी कि सूरजी को पता चला सूरज को एड्स था। तब क्या हुआ, अकबका गई।
तो सूरजी क्या बोलती है? सूरजी के सूरज के माई सूरजी बोली कि घर में अंधार हुए से बचाई देले गे हमार बेटी रोशनी। चलिए नेक्स्ट कहानी, ये अमर सेनानी किसका है? शेख भिखारी का है, जिनका जन्म ये शेख भिखारी आपको हम ट्रिक से याद कराए हैं। इनका लेखक का नाम काली कुमार सुमन है, ठीक है ना। आप वीडियो देख लीजिएगा। नागपुरी का जितने भी क्लास होते हैं CGL को खास कर लेकर या फिर ग्रामर भी एक ही मैराथन क्लास में है, ठीक है। एकदम पूरा हम नागपुरी व्याकरण पढ़ा दिए हैं, ठीक ना। एकदम ध्यान से देखना है ना, अच्छा से एकदम सिलेक्शन होगा, ठीक है। छोटा नागपुर संथाल परगना कर सदान और सौ साल सब मिलकर ब्रिटिश सरकार से लड़ाई करत रहे। और ये जो शेख भिखारी थे ना, दूरदर्शी, चतुर, उत्साही जवान थे। शेख भिखारी एकदम का थे, आज़ादी का बड़ा पुजारी थे। जन्म कहाँ हुआ था? रांची जिला के मुरमू थाना लेपसा गांव में। और ये शेख भिखारी का जन्म कहाँ हुआ था? तो लेपसा गांव में। कौन थाना में हुआ था? मुरमू थाना में। कौन जिला में? तो रांची जिला में। कब हुआ था? तो बुनकर परिवार में 1819 ईस्वी में। अरे शेख भिखारी का जन्म कब हुआ था? तो 1819 में। शेख भिखारी का जन्म कब हुआ था? 1819 में। कौन परिवार में रे भाई? शेख भिखारी का जन्म कौन से परिवार से है? तो बुनकर परिवार से है। और इनको कहा जाता है होनहार वीरवान के होत चिकने पात। पुरखौती काम बुनकर में चाव नहीं था इनको। पहलवानी की ये लड़ाई भिड़ाई सीख लिए, बुनकर से सिपाही में बन गए, ठीक ना। और उनचालीस में शेख भिखारी एक, एक कोरी यानी कि बीस बरिस के हो गए थे और रातू महाराजा के यहाँ सिपाही, सिपाही बन गए। अरे किसके यहाँ सिपाही बने रे भाई? तो ये महाराजा के यहाँ सिपाही बन गए, ठीक ना। तलवार चलाने में तेज थे। रातू महाराजा यहाँ छोड़कर बड़का गढ़कर ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव के सेना में ऑफिसर पद में बहाल हो गए। तलवार चलाने अच्छा जानते थे। फिर ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव जो मुक्ति सेना के संस्थापक हैं, ठीक ना, वहाँ वो ऑफिसर पद उनको मिल गया। कुछ दिन बाद ठाकुर साहेब के सेनापति बनाए दिए उनके। शेख भिखारी को विश्वनाथ ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव क्या बना दिए? सेनापति बना दिए। अब देखिए रामगढ़ छावनी पर चढ़ाई किए कौन? शेख भिखारी। चुटुपाल घाटी पर अड्डा बनाए और दुमका के एसडीओ जो है ना उनके एकदम मरुआई दिलक, मार दिए एकदम जाने से, ठीक ना, एकदम जाने से उनके ठोक दिए। चलिए रामगढ़ पर भिखारी का चढ़ाई सुनकर ब्रिटिश सरकार दानापुर गोरा पलटन रामगढ़ भेजले। अरे जब ये चढ़ाई कर दिए थे शेख भिखारी तो ब्रिटिश सरकार कहाँ दानापुर गोरा पलटन को भेजले, मतलब कि गोरखा पुलिस लोग को, ठीक ना। चरगुदी घेराव कर दिले। शेख भिखारी के जिंदगी संगी दोस्त टिकैत उमराव सिंह, मतलब जी, जिगरी संगी कौन थे? शेख भिखारी का अगर क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, शेख भिखारी का जिगरी संगी कौन था, मतलब दोस्त कौन था, तो टिकैत उमराव सिंह थे, जो 8 जनवरी को इनको फांसी लगा था, 6 जनवरी को गिरफ्तार हुए थे। आप झारखंड भी हम पढ़ाए हैं, उसमें भी देख लीजिएगा। शेख भिखारी की सेना कम थी और गोरा पलटन की सेना ज़्यादा थी। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कहानी में शेख भिखारी की सेना कम थी या ज़्यादा, तो कम थी। चलिए नेक्स्ट, इसी कारण 7 जनवरी 1858 को एकदम घवाहिल हालत में शेख भिखारी एकदम गिरफ्तार हो गए। चुट्टूपाल घाटी में 8 जनवरी को एगो गच डायर के में फांसी दे देवल गलक और 40 वर्ष में फांसी पर लटकाए गए। ठीक है, कितने वर्ष में? 40 वर्ष में फांसी पर लटकाए गए। एखनो वंशज मन ओरमांझी थाना में क्षेत्र में है। अभी भी इनका वंशज कहाँ है? ओरमांझी थाना में है। ठीक ना। शेख भिखारी का परम स्नेही कुर्बान अली 14 वर्ष में सजा सुनाया गया। शेख भिखारी का परम स्नेही कौन था? तो ये थे कुर्बान अली, जो तो 14 वर्ष में इनका फांसी हो गया, सजा हो गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट कहानी पढ़ते हैं। ये संस्मरण है प्रफुल्ल दा एक नज़र। नागपुरी साहित्य का भारतेंदु किसे कहा जाता है? फर्स्ट एकदम वीवीआई क्वेश्चन। नागपुरी साहित्य का भारतेंदु किसे कहा जाता है? तो इसको प्रफुल्ल दा एक नज़र को कहा जाता है, प्रफुल्ल दा को बोला जाता है। इनके लेखक प्रफुल्ल दा, प्रफुल्लित कौन हुए? उमेश नंद तिवारी। संस्मरण है, आदमी पर लिखा हुआ संस्मरण है, आदमी पर लिखा हुआ संस्मरण है, आदमी पर लिखा हुआ संस्मरण है। यहाँ देखिए हरि काका पर लिखा हुआ है, आगे कहानी है, ये भी एक क्या है? संस्मरण है। हरि काका पर लिखा हुआ है, आदमी पर लिखा हुआ संस्मरण है। चलिए यहाँ प्रश्न पूछा गया है लेखक द्वारा, श्री प्रफुल्ल राय, उनको दुलार से क्या बुलाते थे सब? प्रफुल्ल दा। इनका जन्म 8 जनवरी को हुआ था। कहाँ? बंगरू गांव में, ठीक है ना, लोहरदगा, बंगरू गांव, 8 फरवरी 1926 को। 8 फरवरी 1926, कितना? 8 फरवरी 1926 को इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम राम किशोरी राय था, माता का नाम स्वर्गीय सुचित्रा बाला देवी था। अ, पहाड़ बंगरू रांची का सिसई थाना में पड़ता है। एक मंगरू पहाड़ है जो लोहरदगा में है, एक बंगरू पहाड़ है जो रांची के सिसई थाना में है, गुमला सिसई थाना नहीं, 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 रांची में ही। अब गांव में दूसर तीसर और चौथा क्लास में पढ़ाई एकदम भरनों में किए। कहाँ भरनों में, कहाँ भरनों में, कहाँ भरनों में। कौन? प्रफुल्ल दा। सितंबर 1934 में दादा रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में पढ़ने लगे। यानी सितंबर 1934 में दादा रांची कर वर्नाकुलर स्कूल में का वो इंग्लिश पढ़ने लगे, मतलब पढ़ने लगे। 1938 में दादा इंग्लिश ना जान मतलब ना जाने के चलते सातवां में फेल हो गए। कहाँ? सातवां में। उन्नीस सौ उनचालीस सातवां पास किए। उन्नीस सौ चालीस में प्रफुल्ल दा के पिता मर गए। अरे प्रफुल्ल दा के पिता कब मरे? उन्नीस सौ चालीस में। मैट्रिक पास कब किए? उन्नीस सौ तैंतालीस में। दादा गुमला में इन ए, इन कम्बर स्टेट कर ऑफिसर में किरानी का काम शुरू कर दिए। दादा वही सिसई थाना गुमला में रांची में यहाँ सटले है ना, इसलिए के वजह से। देखिए <coughs> सॉरी, इन कम्बर स्टेट कर ऑफिसर किरानी का काम करने लगे। कब? दादा। और ये उन्नीस सौ पैंतालीस में किरानी का नौकरी छोड़कर कलेक्ट्री प्रोबेशनर किए, कलेक्ट्री प्रोबेशनर किए। प्रफुल्ल दा कर उन्नीस सौ सैंतालीस में शादी हुआ, ठीक ना। और पत्नी का नाम हांसी रानी थे। रांची में आईकम किए, ठीक ना। और तिरपन में बीकॉम किए। उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में सीसीएल में बड़ा ऑफिसर बन गए। प्रफुल्ल दा है सीसीएल में बड़ा ऑफिसर कब बने थे? तो ये उनसठ में बने थे। बीकॉम कब पास किए थे? तो तिरपन में पास किए थे। आईकॉम में कहाँ रांची नाम लिखवाए थे? रांची में। और देखिए इनके जो साहित्य के तरफ इनका कैसे मन लगा, तो सरस्वती चांद हंस पत्रिका पढ़ने से, सरस्वती चांद हंस और इस सब टाइप का पत्रिका पढ़ने से उनका आया, ठीक ना। और देखिए शरद चंद्र प्रेमचंद्र मनक उपन्यास पढ़ने से प्रफुल्ल दा को प्रेरणा किससे मिला? तो राधा कृष्ण जो हैं लेखक हैं उनसे मिला। अभी आठवां क्लास में जीवन समस्या पर एक रचना किए थे हिंदी में, जेकर माय कल कल्पना और छुआ कर विभोग के बारे में लिखा गया था। यानी कि आठवां क्लास में प्रफुल्ल दा कौन सा रचना लिखे थे? तो जीवन समस्या। जीवन समस्या में किसका उल्लेख था? माय कर कल्पना का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज। उन्नीस सौ तैंतालीस से अड़तालीस में नागपुरी लिखना शुरू किए। यानी प्रफुल्ल दा नागपुरी लिखना कब से शुरू किए थे? तैंतालीस से अड़तालीस में। नागपुरी में लिखने के लिए क्यों प्रभावित हुए? क्योंकि खूंटी में रह रही एगो पनेरा ठिन रोज पान खात रही, तो वो एक दिन अपना देह चला गया। वहीं से उनको अपना ये अनुभव हुआ कि हम क्यों नहीं लिखेंगे, मुझे लिखना चाहिए, ठीक ना। प्रफुल्ल दा का सबसे अच्छा कहानी कौन लगता था? एक चकता रौद। एक चकता रौद एगो मनोवैज्ञानिक किस्म कर कहानी है। एगो पुरना उमरगर आदमी दोसर बियाह करेला, यही सब कहानी है उसमें। कहानी लिखे कितना बात पर ध्यान रखना पड़ता है, तो दो ही तीन बात पर। ये आपका इम्पोर्टेंट कहानी है जो ख़त्म हो गया, ठीक ना। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं एक और <coughs> संस्मरण है, हमरे कर हरि काका।
हमरे कर हरि काका एक और संस्मरण है। इसमें क्या होता है देखिए नेक्स्ट, ये one linner कहानी पढ़ने से पहले आप लोग को कहानी पूरे से पढ़ लेना है। उसके बाद एग्जाम में जाने से दो दिन पहले आपको इसको एकदम ध्यानपूर्वक पढ़ना है। ये लिखे हैं सुरेश कुमार राय, सुरेश चंद्र राय। हरि काका के बारे में लेखक क्या बोले कि गांव में एक बूढ़ा <coughs> पुरनिया मनक बात होता था, हरि काका का याद आता था। जब गांव में कोई बूढ़ा पुरनिया मन याद आता था ना, तो किसका बात होता था? हरि काका कर। हरि काका कर, कर घर गांव कर सद अखरा में दक्षिण दने सिंह मनक एगो ठुटुंगू करंज गाछ दीवारे के अंदर था। और हरि काका कर छुआ पुता ना रहे। लेंगा खांद यानी कि बायां कंध, झांटी मतलब झाटू होता है। हरि काका गांव कर कविराज थे। हरि काका गांव कर क्या थे? कविराज। हरि काका वैद्य थे। हरि काका क्या थे? तो वैद्य थे। बाथा पीरा जर शीत खोखी खर ये सब ठीक करते थे। हरि काका कर बाप दवा बनाते थे। हरि काका कर क्या बाप क्या बनाते थे? दवा। तब काका सतावर मोत फरियारी गुड़ सोनापाटी गम्हार चकरौत, ठीक ना, डिगैत हैत चिकारी यही सब जड़ी बूटी ला के रख देते थे। हरि काका एक दिन बीमार पड़े। तब क्या हुआ? सत्यनारायण भगवान का एक कथा होता है, उस सुनकर पूजा प्रसादी में क्या था, मोहनभोग आटा का हलवा उनको दे दिया गया। वो क्या हो गए? ठीक हो गए। पोटम से, पोटम मतलब बासी खाना होता है। माई कर तीन जन दुआ दुलार देवर रहे। माई कर कितने? तीन देवर, तीन, तीन देवर थे। कौन कौन? हरि काका, मुकुंद काका, जगदेव काका। माई पोटम से तीन दिन बासी पुआ, तीन दिन का बासी पुआ मोहन भोग निकाल के देती थी। एगो गांव ठुरकी मतलब नाटी जनाना मन गांव में आई और काका कर यहाँ भाड़ा पर रहने लगी। और वो जो ठुड़की जो नटकी लड़की थी ना, वो छिलका रोटी बढ़िया पकाती थी। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि हमरे कर हरि काका में नटरी लड़की क्या अच्छा पकाती थी? जलेबी, पुआ, पकवान, छिलका रोटी। तो आपको वहाँ छिलका रोटी बोलना है, ठीक है। काका जब मरे तो उनको कौन भतीजा मन संगे गवैया मन अंतिम संस्कार किए थे भाई। लेखक क्या बोले? हरि काका कर जिंदगी आँख कर सामने आइजो सिनेमा नियर आता है, ठीक ना। चलिए हम लोग नेक्स्ट कहानी अब हम पढ़ते हैं जगन्नाथपुर मंदिर। जगन्नाथपुर मंदिर, यहाँ देखिए जगन्नाथपुर मंदिर कौन लिखे है? भुवनेश्वर अनुज और अनुवाद शशिकला किए हैं। भुवनेश्वर अनुज, अनुवाद कौन किए हैं? शशिकला, ठीक है। यहाँ देखिए रांची शहर से 10 किलोमीटर दूर दक्षिण दिशा में है। 250 फीट ऊंच पहाड़, पहाड़ की ऊंचाई कितना है? 250 फीट, और पहाड़ पर 100 मीटर और ऊंचा जगन्नाथ मंदिर है, ठीक ना।
अब देखिए, यानी कि संवत एक सौ सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में उन्नीस सौ इक्यानवे ठाकुर एनीनाथ शाह सुंदर पहाड़ी पर क्या किए? जगन्नाथ मंदिर बनवाए। मौसी बाड़ी में नौ दिन तक भगवान जगन्नाथ स्वामी बलराम सुभद्रा के साथ पूजा होता है। चलती रथ यात्रा मात्रा आषाढ़ में इंजोरिया कर द्वितीय तिथि को होता है। घुरती मेला कब लगती है? एकादशी को। अम्बा बगीचा डेरा। अब औरंगजेब के समकालीन नागवंशी शासक के परिवार बहुत मंदिर बनवाए हैं। उनचालीस में ठाकुर एनीनाथ शाह के बड़े भाई रघुनाथ शाह, और रघुनाथ शाह के गुरु कौन थे? हरिनाथ नागवंशी। राजधानी जो कहाँ रखे? दोईसागढ़ जगन्नाथ मंदिर बनवाए। यही सब। नागवंशी राजा जो कौन थे? गुमला नागफेनी गांव के कोयल नदी के किनारे जगन्नाथ मंदिर निर्माण। आ, आपको <coughs> पूछेगा जगन्नाथ मंदिर कौन से जिला के किनारे है, तो गुमला जिला जो नागफेनी गांव है कोयल नदी के किनारे है। कौन से नागवंशी राजा बनाए हैं, कौन से वंश वंश के बनाए? तो नागवंशी। नागवंशी का अड़तालीसवां राजा कौन थे? राम शाह थे। और राजा राम शाह का दस गो बेटा था। राजा राम शाह का कै गो बेटा? दस गो। राम शाह का चौथा बेटा ठाकुर एनीनाथ शाह थे। ठीक है, यहाँ देखते हैं one linner है इसको समझाने का। ठाकुर एनीनाथ शाह कितना संतानवे गांव मिला था। एनीनाथ शाह का जो राजधानी था दोईसागढ़ सतरंजी था। दोईसागढ़ से सतरंजी बदला गया। एनीनाथ शाह सतरंजी राजधानी में फाउंड्री फोर्स प्लांट आधा में हटिया बसा था। एच ई सी प्लांट आ गया था वहीं। ठीक है, ठाकुर एनीनाथ शाह के पत्नी कै गो थी? पांच गो पत्नी थी। पुत्र कितने थे? इक्कीस गो पुत्र थे। भगवान जगन्नाथ मंदिर के स्वामी के दर्शन दिलाई, पूरी एकदम पैदल यात्रा निकल पड़े। ठीक ना। एनीनाथ शाह के सेवक उरांव था। ठीक ना। सात रात दिन भूखे थे सेवक। बामहन भेष में आदमी आया सोना का थाली में, अब भोजन सेवक के पास आए। ठीक ना। साक मतलब ठाकुर एनीनाथ शाह अपमानित हुए कि मोर अथी सेवक जगह आ गए लेकिन मेरे जगह नहीं आए। तब दूसरा दिन जगन्नाथ दर्शन दिए किसको? ठाकुर एनीनाथ शाह को भी। और वो बोले कि वहाँ तुम मंदिर बनाओ। ठीक ना, वहाँ तुम मंदिर बनाओ। तो वो काठ का मूर्ति लाए। पुजारी ब्राह्मण था, एससी कैटेगरी का माली था, पहरेदार जुलाहा था, मुस्लिम थे। ठीक है, अधिक मंदिर का जगन्नाथ मंदिर का जो चार गृह मंदिर है। ठीक ना, पहले गृह का जगन्नाथ मंदिर सुभद्रा और बलराम तीनों मूर्ति है। पहला गेट में घुसिएगा ना, चार गो गेट है, पहला गेट में घुसिएगा तो तीनों का मूर्ति मिलेगा। धातु कर बनल वंशीधर मूर्ति। अब गर्भगृह के बाद भोगगृह है, तीसरा गरुड़ मंदिर है, चौथा मंदिर चौकीदार गृह मंदिर है। मंदिर कितना फीट कर ऊंचा है? पंद्रह फीट ऊंचा घेरा है मंदिर के चारों किनारे। आंगन की लंबाई चौड़ाई कितनी है? तो सौ अस्सी का है। लेंथ एल बी एल बी एरिया आप निकाल सकते हैं कि कितना होगा, ठीक है ना। आंगन में 20 मील है, सुंदर मनोरथ स्थान में है। चलिए नेक्स्ट, एकदम ये क्या है, ये एक one liner question answer है, आपको समझा नहीं रहे हैं, पढ़ना है। <clears throat> डॉक्टर कुमार सुरेश सिंह, ये जो इनके अनुसार बिरसा मुंडा और उनका अनुयायी जो चुटिया में एक दल के साथ अपना यात्रा जगन्नाथ मंदिर का किए थे और दर्शन कब, 29 जनवरी अठारह सौ अंठानवे में। और ये बिरसा मुंडा बुक लिखे हैं, इस बुक में दोईसा सोने के समान चमकीला बताया गया है और खुखरा चांदी के समान चकले, चम, चमकीला बताया गया है। दोईसा किसके समान, तो ये सोने के समान बताया गया है और चांदी के समान चमकीला खुखरा बताया गया है। चुटिया और जगन्नाथपुर एकदम झलकता नजर आया है, इसी बुक में बोला गया है। 28 जनवरी अठारह सौ अंठानवे में, अठारह सौ अंठानवे में बिरसा मुंडा और अपने अनुयायियों के साथ दर्शन को जगन्नाथ मंदिर गए, ठीक है। और इस संदर्भ ग्रंथ में झारखंड के प्राचीन स्मारक भी बोला गया है जगन्नाथ मंदिर को। मौसी बाड़ी में साल में, साल में भगवान जगन्नाथ मंदिर स्वामी भाई बलराम और सुभद्रा के संगे रहना कितने दिन, साल में कितने दिन, यहाँ कितने छूट गया, तभी तो हम क्वेश्चन पढ़ने में गड़बड़ा गए हो। कितने दिन भगवान जगन्नाथ मंदिर और साथ में रहते हैं, 9 दिन। के मनक कोयल नदी कर अररा जगन्नाथ स्वामी कर मंदिर बनवाए रहे, तो नागवंशी राजा। जगन्नाथ मंदिर कर सुंदरता कर बारे में कौन कवि नागवंशी लिखल है, तो बेनीरा। नेक्स्ट कहानी, श्री मदन मोहन मंदिर बोड़िया का रांची, सरजू लेखक। यहाँ देखिए लेखक का नाम सरजू, डॉक्टर सरजू महतो है। मदन मोहन जो श्री मदन मोहन मंदिर के कौन मिस्त्री बनालक, कौन मिस्त्री बनाए थे, मतलब कि मीठा अनिरुद्ध बनाए थे। श्री मदन मोहन मंदिर कर लागत कितना आए, तो 14,001 रुपया। श्री मदन मोहन मंदिर बोड़िया को तैयार होए के में कितना दिन लगलक, तो 17 वर्ष समय लगलक। श्री मदन मोहन मंदिर केकर द्वारा बवाल बनवाल जा रहे, मतलब किसके द्वारा बनवाया गया था, बनवाल है, ठीक ना। तो ये श्री लक्ष्मी नारायण तिवारी द्वारा बनाया गया था। कितना फुट छर दीवारी कर बीच में मंदिर है, तो ये दस, दस मल्टीपल पैंसठ, टेन मल्टीपल पैंसठ, सिक्सटी फाइव। कौन दिन के श्री कृष्ण कर मूर्ति चोरी हो गई, तो 5 सितंबर 1953 को श्री कृष्ण कर मूर्ति चोरी हो गया था। उस दिन राधा रानी का मूर्ति बच गया था। श्री मदन मोहन मंदिर जे बोड़िया में आहे हुआ मूर्ति पहले पहल का किस्म के तैयार हुई रहे। और जिस दिन मतलब वहाँ मूर्ति मदन मोहल जो बोड़िया में आए वहाँ किसिम किसी का मूर्ति था। पहले जो था, पहले किसिम के जो मूर्ति तैयार हो रहे, <clears throat> देखिए तैयार हो रहे। कौन साल दुइयो मूर्ति उन्नीस सौ उनसठ में दोबारा चोरी हो गलक? कृष्ण और राधा जी का दोनों का मूर्ति उन्नीस सौ उनसठ में। कौन साल दोनों का मूर्ति, राधा और कृष्ण दोनों का मूर्ति चोरी हो गया था? तो उन्नीस सौ उनसठ में। उन्नीस सौ साठ में रांची कर सेठ, रांची कर सेठ संगमरमर कर मूर्ति स्थापित करवले श्री गंगा प्रसाद। कौन सेठ? मतलब उन्नीस सौ साठ में रांची कर कौन सेठ संगमरमर कर मूर्ति स्थापित किए? तो श्री गंगा प्रसाद बुधिया। ठीक है। श्री गणेश जी सहाय उन्नीस सौ नवासी में कहाँ गेलक? राधा रानी का मूर्ति बचा था। <coughs> श्री गणेश जी सहाय के अनुसार अनुसार सत्रह सौ नवासी में क्या बचा था? राधा रानी का मूर्ति सिर्फ बचा था। बाल गोपाल का पीतल का मूर्ति है। पहली बार चोरी होने के बाद उन्नीस सौ अंठावन से उनसठ में के साल में रांची कर सोनर पीतल कर मूर्ति बनवाया। सोना, सोनार और पीतल का मूर्ति बनवाया। दोनों मूर्ति कृष्णा और राधा जी कर एकदम साथे में उन्नीस सौ उनसठ में चोरी हो गया। अब बच गया बाल गोपाल कर मूर्ति। अब की बार जो कृष्ण जी का तोड़ल मूर्ति नदी में पावल गए। कृष्ण जी का तोड़ल मूर्ति कहाँ पावल गए? नदी में। राधा रानी का मूर्ति अष्ट धातु का बना था। राधा रानी का मूर्ति किस धातु का बना था? अष्ट धातु का। चोर की मती मूर्ति ले गया था। ठीक ना। चलिए अब हम लोग चलिए अब ये हो गया। अब हम लोग पढ़ते हैं करम बिहान। करम बिहान अब कहानी का जो भी है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, one linner क्वेश्चन है, उसको हम कराने वाले हैं। करम बिहान ये क्या है? एक नाटक है। गिरधारी राम गोंजू खराब कर्म करेगा तो गिरेगा ही, तो गिरधारी राम गोंजू याद करने का ट्रिक है, कोई बुरा नहीं मानेंगे। करम बिहान नाटक में कै ठो पात्र आए? तो दस गो। कै गो? करम बिहान नाटक में कै ठो दृश्य है? तीन गो। करम बिहान नाटक में कौन पात्र बीमार रहे? तो सुगिया बीमार रहे। करम बिहान नाटक नामक नाटक रचना bankewra bhag 1 में कौन विधा छाप है? तो नाटक, मतलब किस प्रकार का उसमें छापा है? तो नाटक के रूप में। करम बिहान शीर्षक रचना कर रचनाकार के है कहे? तो डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू। सावर ले सुंदर छोड़ा पैंट कमीज में कौन पत्र कर रूप रेखा है? सो शिवा। करम बिहान नाटक में सावर ले सुंदर छोड़ी लीला रंगल साड़ी में केकर बारे में कहल? सुगी के बारे में। सुगी अचके डराए गए क्यों और चिचवा चिचिया लगल? काहे कि ओकर अचके करम डायर गिर गया था, ओकर सामने करम डायर गिर गया था। करम बिहान नाटक कर पात्र शिवा कहाँ रहत रहे? तो खूंटी में। करम रात के झूमर खेलते सुगी के का हो जाला? तो गिर जाला। जब करम रात में झूमर खेलते खेलते सुगी के का हो गया था? गिर गई थी। ठीक ना। पाहन मन इकहत्तर दफा, कितने? इकहत्तर दफा केस और कतना कहा सुनी कर बात के कहेला? तो सुगी कर बाप। पाहन सुगी के ठीक करेला कै ठो क्रिया करिया सेगना करिया चेगना कर मांग करेला। पाहन सुगी के ठीक करेला कितना करिया चेगना है, चेगना चेगना मुर्गे का बच्चा, तो दुई ठो। सुगी कर माई सुगी कर माई और सुगी कर बाप से कौन टोला कर मती के बुलाने के लिए कहती है? तो पोठा टेला से, पोठा टोली से। झगरू मती कर माला के हाथ में लेके घिउराइला, कौन? रुद्राक्ष का माला। जो झगरू मती है वो का चीज़ का माला हाथ में लेकर एकदम घुमाते रहती थी, तो वो घुमाते रहता था, तो झगरू कर रुद्राक्ष का माला। गुरुजी गुरुजी औघड़नाथ भूतनाथ जान बाचे मोर साथ, नी तो ला, लगाई देव दुई हाथ, ईसन मंत्र के पढ़त रहे? झगरूमती। झगरूमती झाड़ फूक करल बाद का मांगत रहे? एगो चरका पठिया, ठीक ना। बिहान बेरा सुगी <clears throat> जो है, बिहान बेरा सुगी कर घर के के ढुकैना? तो डॉक्टर और शिवा। मतलब बिहान बेरा सुगी घर कौन कौन ढुकता है? डॉक्टर और शिवा। शिवा के सुगी कर बीमारी कर खबर के देवे जाएला? तो बिसुआ। डॉक्टर साहब सुगु के का कर भूत धरे के बात कहलाई? तो हाइपर टेंशन कर भूत धरे के बात कहलाई। कौन? डॉक्टर। डॉक्टर साहब ई शिवा के डॉक्टरिए पढ़े कहब, ई कथन के कर है? सुगी के बाप। डॉक्टर साहब ई शिवा के डॉक्टर, शिवा के डॉक्टर पढ़ने के लिए कौन बोला? कौन बोला ये बात बोलने के लिए? तो उसका बाप बोलता है। करम बिहान तीसरा दृश्य में सुगी के का होला? तो वो ठीक हो जाती है, ठीक है। चलिए ये लास्ट कहानी है, ठीक ना। ये bankewra bhag 1 कहानी का जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो लास्ट कहानी है। ये जो आपका है समय सोना हके, सोना के बारे में निबंध ही लिखा जाता है, सोना के बारे में निबंध ही लिखा जाता है, सोना के बारे में निबंध ही लिखा जाता है। कोई भी चीज़ ऑब्जेक्ट या सजीव के बारे में लिखते हैं तो उसका निबंध होता है, ठीक है। जो समय कर सुंदर उपयोग करेला वो महान बनेला। एकर लेखक के का नाम है? तो कुमारी बसंती। बसंती पहनती है सोना कर सिकरी और क्या करते है, ओकर नाम पूरा अमर हो जाला। पहले आदमी मन समय देखता था धूप घड़ी जल घड़ी से, अब क्या हो विज्ञान का समय आ गया है, ठीक जाने के लिए घड़ी दिया है। माँ फलेषु कदाचन, आलस नींद झगड़ा चिंता में बिता देता है आजकल का। समय कर एक एक अपार शक्ति है आए, समय का मतलब एक एक क्षण का बहुत आकार शक्ति है। A man lives.
In dodas not the year, ये कौन? यही बोले कबीरदास कहले, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बोहरी करोगी कब। अब क्या है, त्रिलोक विजयी रावण को जब तीर से मारे थे तब राम लक्ष्मण, राम जो रावण है लक्ष्मण को बोले, कोनो काम के करके वास्ते मन में कहियो आहे ना रखब। मतलब कि <clears throat> कोनो काम के करने के लिए मन में कोई शंका ना रखना, जो करना है वो कर ही देना, ठीक ना, पता नहीं कब क्या हो जाए। और दूसरा बात, एक तो ये आग में धुंगिया रहे के नहीं देव, और आँख में मतलब आग में कोई धुंगिया नहीं रहने देना है, मतलब काम जो है उसको कर ही देना है, बीच बीच में फंसाना नहीं है, धुंगिया रखने के बाद वही है। और दोसर ई की सड़क तक सीढ़ी बनाई देव, और ऐसा कर्म कीजिएगा जी जो कि स्वर्ग तक सीढ़ी बनाने दीजिएगा, बना दीजिएगा। अपन भाई कर अपने ही से बनाया जाता है। इतना समय का उपयोग साधन भक्ति कीजिए ना एकदम। समय जो है भगवान का दिव्य दान है। वैज्ञानिक समय का उपयोग किया जाता है, जिसे अपोलो, लुनार, आर्यभट्ट, एकदम यही सब है। Thanks for watching my video. अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो संपर्क करेंगे ad Jharkhand classes में, आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे या तो फिर नंबर पर सर्च करेंगे 4281 8863884281। pdf के लिए contact करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.